कि ग्यारा दिन है अब इजलो के पास विकर प्लेंडर से अपना कॉंटेक्ट वापस बहाल करने के लिए वरना लिउनर नाइट जो है वो कैसे हैं आप सब्लोग आप देखरें रेक्शन पास सुलिवान और अभी रीसंटी मैंने चंद्रियान टू का जो लेडिस्ट अफडेट आया था साथ सब्टेंबर को कि जी अल्मोस मिशन कंप्लीट है बद जो विक्रम है जरफ वो कहीं खो गया है और कॉंटेक्ट नहीं कर सब्सक्राइब तो जैसे ही वह साथ तारीक को खबर आई उसी दिन मैंने उस पर रियक्शन दिया अब हुआ कुछ है कि मैंने उससे अगले दिन खबर आगी कि जी इजरो ने किसी तरीके से विक्रम को ढूंड लिया है और अब उससे कॉंटेक्ट करने की कोशिश कर रहे है अब मैंने तो वीडियो साथ सेप्टेμबर को बनाई अगले दिन जो आपडेट आई है वो तो पात में आई है तो खेर जो वीडियो में जिस पे रियक्शन देता हूं तो उसका जो टाइटल होता है वोई टाइटल मैं अपने वीडियो को देता हूं तो अब कुछ लोगो वीडियो ने देखी पूरी वीडियो और उसमें कोई ऐसी बात नहीं थी जिससे आप अफेंड हो जाएं जो हग की बात थी मैंने सारी वही बाते हैं अगर आपने नहीं देख सकते हैं बार और चीज़ को हम साइट पर रखते हैं तो चंद्रियान से रेलेटिड ही आज ये वीडियो है जो के लेटिस्ट अपडेट है चंद्रियान की के विक्रम है वो हिजरो ने उसको वहाँ पर जो और्बिटर है उसके जरीए उसकी इमेजिस वहां से ली है और उनको पता चल देख सकते हैं कि वीडियो बेरे सब्सक्राइब कर सकते हैं तो यह मैं तोड़ा सा संजाएंगे कि क्या बेसिकली हुआ कि आव इक्रम लेंडर के साथ मैं वीडियो देखने के बाद आपसे इस चीज़ पर डिसक्रेशिण भी करूंगा तो उसके इमारे असाथ बने रही है कि इससे पहले कि वीडियो स्टार्ट करूं तो यहां पर ही लिखा आ रहा है कुछ क्योंकि वीडियो स्टार्ट करने के पाद चाहर मैं सो ना पढ़ता हूँ कि पांसो मीटर दूर है जहां पर उसने लेंड करना था वहां से इस इस इन वन पीस इत में हैड़ लेंडियो स्टार्ट कर गया होगा है लेंडियों के दुरान और अपनी जगहां पर पहुंचने के बाद बाद बजाए कोई तिल्ट करते करते थोड़ा सा आगे निकल गय होगा है यह उनका ख्याल है इस रोवानों का तो मोर इंफरमेशन एंड अप्डेट्स विल बी कमें सुन तो यह यहां पर लिखा आ रहे हैं लेट्स टार्ट वीडियो ना साथ सेतंबर 2019 को जब सारी दुनिया सो रही थी तब इक देश चाग रहा था वह जाग रहा था अपने उस सपने को साकार होते हुए देखने के लिए जिसे वह पिछले करीब 10 तालों से देख रहा था पर जब विक्रम लैंडर मून के सरफेस से महस 2.1 किलोमेटर उपर था तब उसका संपर्क हम से तूट गया और तब से यह साफ नहीं है कि विक्रम लैंडर का क्या हुआ पर इसरो के वैज्यानिक लगातार विक्रम लैंडर का पता लगाने और उससे संपर्क साधने की कोशिश में लगे हुए है और हाल ही में इसरो ने चंद्रयान 2 और्बिटर की मदद से विक्रम लैंडर की थर्मल इमेजेज लेने में सफलता हासिल की है जो की अपने एक्चुल लैंडिंग साइट से करीब 500 मीटर पर मौजूद है जिसके बाद से ही इसरो लगातार विक्रम लैंडर से संपर्क जोडने में लगा हुआ है पर दोस्तों क्या कारण हो सकते हैं जिनकी वज़े से विक्रम लैंडर अपने एक्चुल लैंडिंग साइट से भटक गया और उसका संपर्क हम से तूट गया और कितनी संभावनाए हैं कि हम वापस विक्रम लैंडर से संपर्क स्थापित कर लें यह सब जानेंगे हम आज की इस एपिसोड में तो नम से ही तए दो लैंडिंग साइट्स में से किसी एक को चुनकर उस पर सौफ्ट लैंडिंग करनी थी अर्थात हम उसे बैंगलूरू में मौझूद कमांड सेंडर से रियल टाइम पर कंट्रोल नहीं कर रहे थे हम बस उसे चंद्रयान टू और्बिटर की मदद से रियल टाइ आपको देखकर यह पता लगा सकते हैं कि विक्रम लैंडर आखरी समय में लैंड होने से पहले अपना रास्ता भटक गया जिसकी वज़य से यह अपने एक्च्वल लैंडिंग साइट से करीब 500 मीटर दूर मौझूद था विक्रम लैंडर के किसी इंजन ने आखरी समय में काम करना बंद कर दिया हो जिस वज़य से विक्रम लैंडर लैंडिंग के समय अपनी गती को कम करने और बैलन्स करने में असफल रहा हो ऐसे में हो सकता है कि इसने मून के सर्फेस पर क्रैश लैंडिंग की हो और उसका हैंटीना तूट गया हो जिसकी वज़य से वह हमसे संपर्क नहीं कर पा रहा है दूसरा कारण वही कुछ वैज्यानिकों का मानना है कि हो सकता है कि विक्रम लैंडर के इंजन ने जरूरत से जादा थ्रस्ट पैदा कर दिया हो जिसकी वज़य से इसने अपना बैलन्स को दिया हो और वह मून के सर्फेस पर क्रैश हो गया हो दोस्तो चांद और प्रित्वी का ग्रेविटेशनल फोर्स बिल्कुल अलग है ऐसे में विक्रम लैंडर को मून पर सौफ्ट लैंडिंग करने के लिए बेहदी कम थ्रस्ट या एनरजी की जरूरत होती है ऐसे में गलत कैल्कुलेशन के चलते विक्रम लैंडर ने सरूरत से ज़ाधा थ्रस्ट पैदा कर दिया हो और उसका बैलन्स बिगड़ गया हो तीसरा कारण दोस्तो वहीं कुछ बैग्यानिकों का मानना है कि हो सकता है विक्रम लैंडर में मौजूद कम्प्यूटर के मैल फंक्शन करने के कारण इसका संपर्क हम से तूट गया हो और वह आखरी समय में अपना रास्ता भटक गया हो ऐसे में शायद उसने मून पर एक क्रैश लेंडिंग की होगी या शायद वह उल्टा पलट गया हो जिसके वज़े से हम उससे संपर्क नहीं कर पा रहे हैं विक्रम लैंडर से संपर्क स्थापित करने के लिए हमारे पास केवल 11 दिनों का समय है क्योंकि इसके बाद आने वाले लिउनर नाइट के जमा देने वाले थंड में विक्रम लैंडर का बच पाना काफी मुश्किल है ऐसे में हमें और पूरे भारत देश को उम्मीद है कि इसरो जल्द से जल्द विक्रम लैंडर से संपर्क स्थापित कर ले क्योंकि यह उम्मीद ही होती है जो की हमें कठिन परिश्रम करने के लिए प्रेरित करती है कि एक ना एक दिन हमें इसका फल यानी सफलता जरूर मिलेगी ऐसे में आपको क्या उमीद है हमें नीचे कमेंट कर जरूर बताएं साथ ही इसरो और विक्रम लेंडर के लिए नीचे कमेंट में धेर सारी शुपकामना है लिखना ना भूलें अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो इसे लाइक करेंगे दोस्तों अब हमने इसकी आपडेटेड वीडियो देखी है जो कि पिछले कुछ दिनों में जितनी भी खबरें इसे रिलेटेड आई हैं और जो भी इसरो ने बताया है वो सब इसमें मौजूद है और मुझे लग रहा है कि शी यि खबर ठीक है और जरॉक्त क्लेकी है कि थोड़ा थोड़ा मुझे भी आपनी मेडियो पर चाहए कि यह हो रहा है इसमें इसमें ने बताया जा रहा है कि सब कुछ ठीक ठाक चाल रहा था जैसे कि आप सब को पता embarrassed और्बिटर जो है अपनी जगह पे और उसमें ये है कि जो इसका विक्रम लेंडर है वो बता रहे हैं कि इज्वो ने उससे देखा है और्बिटर के थूप के जी वहां पहुंच तो गया है लेकिन 500 मेटर की दूरी पर जिस जगह पे उसमें जाके लेंड करना था वहां से 500 मे वजह बताय जा रही है कि यह चाहित अरब तो इस में वोग वाल रापता फ़िजा और में को भola की से लिए और थरस्ट वाली बात तो शायद मानना है specialist का अगर जूरत से जादा थ्रस्ट पैदा कर दी हो तो इसका balance बिकड़ गया हो और वो उलड़ गया हो या कुछ भी उसमें मसला मसाहिल हो गया हो ठीक है ये तीन बाते वो गईए देखें ये तीन वजा ते उनके जहिन miratt को सब्सक्राइ सेंगल जिसकी क्रेश कर गया हो का रजसली का इंडिमार गया हो झिसकी क्यांटियों डूड़ मंप्प्यूटर मायफ्टे काजिए कर गया है तो वो नहीं उससे contact हो पा रहा तो ये तीन reasons हैं और बेशेक जी आप एक experiment कर रहे हैं और इसमें ये है कि जितने भी बहाब में जितने भी और मुलक हैं चाहिए वो अमेरिका हो गया और चाइना हो गया मैंने उनका भी यह सुना है कि कोई भी first attempt में अपना mission pass नहीं किया किसी इंडिया ने मैंने जैसे पहले भी का इंडिया ने first attempt किया है और फिर भी 95% अपनी काम्यापी हासल किया है so that is a very big achievement आप फिर और वो फिर try करेंगे तो अपनी गलतियों से सीख के फिर try करेंगे तो hopefully वो सब कुछ बेतर हो जाएगा ग्यारा दिन है अब इस लो के पास विकरम लेंडर से अपना contact वापस बहाल करने के लिए वरना lunar night जो है वो आ जाएगी और lunar night के चलते वे इतनी ठंड होती है कि किसी भी के विकरम लेंडर का वहाँ सर्वाइव करना नामुम्किन है बिल्कुल तबाव बर्बाद हो ग्यारा दिन में कहरें कि अमीद है कि इस लो रापता कर लेगा विकरम लेंडर से और इन्होंने भी वही बात किया जो मैंने अपनी वीडियो पर की थी कि दुनिया उमीद पर काईम है अच्छी नियत होनी चाहिए अच्छी सोच होनी चाहिए and you have to have faith in God तो सब कुछ अच् करें तो फिर जो है वहाँ पर problem आ जाती है तो I hope कि सब कुछ अच्छा ही हो and यह है कि अब जो है कुछ मजीद हमको जानने को मिला है क्या की situation क्या हुई थी यह अगले दिन की updates है जो मैंने जो वीडियो बनाई थी वो साल सब्टेंबर की update थी so guys अगर आपको reaction अच्छा पूलिएगा ताकि जब भी मारी latest वीडियो आए तो आपको notification सबसेट पहले मिल जाए उसके लाव Instagram पर मुझे follow करेंगे तो उसके perks है वीडियो आने से पहले आपको स्टोरी में पता चलताएगा कब नई वीडियो आ रही है डेली स्टोरी वहां पर डालूगा वहां पर request कर करने के follow करने के बाद तो यहां से पहले वहां पढ़नोंगा यहां भी पढ़नोंगा वहां पहले पढ़नोंगा उसको पूरी करने की पूरी कोशिश करोगा सो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें खुब शेयर करें इसे तरह और वीडियो जो व्लॉग जाते रहेंगे आप बस हमारा साथ देते रहिए अपना खुब सब्सक्रा क्याल रखिएगा अलाव